आखिर श्री कृष्ण अपने सर पर मयूर पंक क्यों लगा कर रखते हैं? ये कहानी जोड़ी है रमायन से मानिताओं के हिसाब से एक बर भगवान राम और मा सीता वन में विचरन कर रहे थे तभी मा सीता को प्यास लगी पर आस पास कोई जलाशय नहीं दिख रहा था उस वक्त श्री राम ने प्रकृती से विंती की कि उन्हें जलाशय तक का रास्ता दिखाएं और तभी एक मयूर उनके सामने आकर बोला कि वो उन्हें एक नदी तक का मार्ग बताएगा वो उड़ते उड़ते मार्ग पे अपनी पंख गिराता जाएगा जिससे श्री राम और मा सीता नदी तक पहुँच जाएगा यही मालूम होने के बावजूद कि ऐसा करने पे उसकी मृत्य हो जाएगी महीर ने खुशी खुशी अपने पंख गिराएग और नदी तक का रास्ता दिखाया इस पर श्री राम ने उससे वादा किया कि उसके रिन को चुकाने के लिए वे अगले जन में उसके पंख को मुकुट स्वरूप पहनेगा तो ऐसे ही वीडियोज देखते रहने के लिए सब्सक्राइब करें थिंक भारत को